हेलो एस्पिरेंट, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का parcham Classes में। आज की क्लास में देखिए हम एक नई और इम्पोर्टेंट स्कीम कर रहे हैं जिसका नाम है Aspirational District Programme। वैसे तो ये स्कीम काफ़ी पुरानी है, 2018 में लॉन्च हो गई थी, लेकिन बार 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 इसका जिक्र जो है वो न्यूज़ में आप देखते होंगे। हम लोग वीकली करंट अफेयर करते हैं, डेली करंट अफेयर करते हैं, बार बार Aspirational District Programme का जिक्र आता है। ठीक है, तो हम एक बार देख लेते हैं कि ये स्कीम है क्या, और पूरी स्कीम की प्लेलिस्ट आपको हमारे ही चैनल की प्लेलिस्ट पे मिल जाएगी, आप देखना। वहाँ पे हमने बहुत सारी इंपॉर्टेंट और बिल्कुल नई, इस साल के लिए नई government schemes को डिस्कस किया है। ठीक है, और ये पूरी प्लेलिस्ट आप लोगों के जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है उन सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। आगे बढ़े उससे पहले हमारे बैच के बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं। हमारे बैच में जो टारगेटेड 2024 का स्पेशल बैच है जनरल अवेयरनेस के लिए वो आ चुका है, parcham Classes की ऐप पर आपको मिलेगा। ठीक है, और सारे के सारे जो इसमें जीए सेक्शन है वो आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिलेगा, जिसके अंदर हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी, इकोनॉमी, ये सब कुछ आपको, ठीक है, यहाँ पे आपको सब्जेक्ट्स दिखाई दे रहे हैं, ये सारे सब्जेक्ट्स आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिलेंगे, आप अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग उनको कर सकते हो। ठीक है, और जो मॉक टेस्ट है, जो प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, topic wise previous year questions भी आपको वहाँ पे मिलेंगे। तो इस तरीके से ये पूरा बैच हमने आप लोगों के लिए ऑर्गेनाइज किया है। ठीक है, आप लोग इनरोल कर सकते हो। कोई दिक्कत आती है तो गिवन नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करके या मेल करके आप अपनी प्रॉब्लम्स को पूछ सकते हो। तो देखते हैं Aspirational District Programme होता क्या है। देखो क्या हुआ, कॉन्टेक्स्ट क्या है इसका। 7 जनवरी 2023 को प्रधानमंत्री मोदी जी ने संकल्प सप्ताह नाम का एक इनिशिएटिव लॉन्च किया। संकल्प सप्ताह यानी ये एक वीक का इनिशिएटिव था, ठीक है, वीक लॉन्ग प्रोग्राम था। किसके लिए? एस्पिरेशनल ब्लॉक्स के लिए। एस्पिरेशनल ब्लॉक्स क्या होते हैं? ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स, ऐसे स्थान जहां पे सरकार ने अंडर डेवलप्ड से बिल्कुल डेवलप्ड एरिया बनाने की कोशिश की है, उनको ही एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट या एस्पिरेशनल ब्लॉक्स कहते हैं, जो एक वक्त में अंडर डेवलप्ड थे और अब उनको डेवलप करने की कोशिश की जा रही है। पूरा इंक्लूसिव ग्रोथ उनका किया जा रहा है, शिक्षा में भी, इंफ्रा में भी, अपॉर्चुनिटीज में भी, स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ में भी, साफ सफाई में भी, हर तरीके से उसको ग्रो किया जा रहा है। ठीक है, तो एस्पिरेशनल ब्लॉक्स के लिए एक वीक लॉन्ग प्रोग्राम प्रधानमंत्री मोदी जी ने शुरू किया। इससे क्या होगा, ब्लॉक लेवल पर, ब्लॉक लेवल पर गवर्नेंस को इम्प्रूव करने की कोशिश की जा रही है। ठीक है, 329 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर 500 एस्पिरेशनल ब्लॉक्स के अंदर ये सप्ताह जो है वो मनाया गया था। और 17 अक्टूबर 2022 को नीति आयोग ने एक बेसलाइन रैंकिंग दी थी कि कौन से डिस्ट्रिक्ट ने कितना अच्छा ग्रो कर दिया है। तो 115 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स के लिए ये रैंकिंग दी थी, जिसमें परफॉर्मेंस इंडेक्स बनाया गया था पांच की एरियाज के ऊपर, पांच की एरियाज के आधार पे परफॉर्मेंस इंडेक्स बनाया गया था। अभी एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम है क्या? एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है, ठीक है, जिसको जनवरी 2018 में लॉन्च किया था। लॉन्च कब हुआ है ये? जनवरी 2018 में लॉन्च हुआ है, ठीक है। और इसके अंदर एक सौ बारह, one one two most under developed districts को, मोस्ट अंडर डेवलप्ड डिस्ट्रिक्ट्स को अक्रॉस द कंट्री बहुत अच्छे से और क्विकली हमको डेवलप करना है। 112 अंडर डेवलप्ड डिस्ट्रिक्ट्स को हमको क्विकली डेवलप करना है, ठीक है। ये प्रोग्राम जो है नीति आयोग ने इनिशिएट किया है, किसके साथ मिलकर? स्टेट और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलकर नीति आयोग ने इसको लॉन्च किया है, नीति आयोग ने इसको स्टार्ट किया है। अब जो ये डिस्ट्रिक्ट एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं, वो तो था एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम, और अभी बात कर रहे हैं एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स क्या है। ये वो डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिनका सोशो इकोनॉमिक इंडिकेटर काफी लो है, जिनका सोशो इकोनॉमिक इंडिकेटर काफी लो है, ठीक है। Improvements in these aspirational districts have the potential to lead to an overall improvement in human development. क्या कहता है कि अगर आप इन एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स को, जिनके सोशो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स बहुत ज़्यादा वीक हैं, अगर आप इनको डेवलप करते हो तो ह्यूमन डेवलपमेंट बहुत अच्छे से होगा। This programme is supported by NITI Aayog. इसको नीति आयोग सपोर्ट कर रहा है डिस्ट्रिक्ट लेवल की एडमिनिस्ट्रेशन के साथ, लोकल लेवल की एडमिनिस्ट्रेशन के साथ, ठीक है। इसमें क्या किया जा रहा है, बहुत सारी सेंट्रल और स्टेट स्कीम्स को कन्वर्ज कर दिया गया। सेंटर स्टेट लेवल के नोडल ऑफिसर्स, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर्स, ये सब मिलके, ये सब मिलके जो है ये काम को कर रहे हैं, कोलैबोरेट कर रहे हैं। कंपटीशन जो है वो उसमें मंथली डेल्टा रैंकिंग मिलती है। मंथली डेल्टा रैंकिंग यानी इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर इस महीने में कितना काम आपने कर दिया है। इसका ऑब्जेक्टिव्स क्या है? objective क्या है एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम के? एक तो सबका साथ सबका विकास, ये इंश्योर करना है, यानी सभी के लिए इंक्लूसिव ग्रोथ। जो डिस्ट्रिक्ट्स अभी बहुत पिछड़े हुए हैं उनको भी हमें ग्रो करना है, सबका साथ सबका विकास। और हमें जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट हमारे गोल है, एसडीजी जो है, हमें उनको उनको एसेंशियली एम करना है, यानी उनको पूरा करना है। उसके अंदर इक्वालिटी की बातें भी है और उसके अंदर इस तरीके से डेवलपमेंट का भी टारगेट हम लोगों ने लिया हुआ है, ठीक है। अभी क्या करेंगे, जो भी बेस्ट डिस्ट्रिक्ट है, जो भी बेस्ट डिस्ट्रिक्ट होगा, डिस्ट्रिक्ट पहले उसके साथ कंपीट करेगा स्टेट के अंदर। मान लीजिए एक स्टेट है गुजरात, गुजरात का जो भी बेस्ट डिस्ट्रिक्ट होगा, ठीक है, उसके साथ कंपैरिजन कर देंगे, इसको रेफरेंस ले लेंगे हम कि हमें जो भी काम करना है, जो भी इंडिकेटर्स देखने हैं वो इस बेस्ट स्टेट के अकॉर्डिंग देखने हैं कि क्या हम उस अंडर डेवलप्ड स्टेट को इस बेस्ट स्टेट के अकॉर्डिंग अच्छा कर सके हैं, उसके साथ हर चीज का कंपेयर होगा विद इन अ स्टेट, ठीक है। इस तरीके से कोऑपरेटिव और कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को प्रमोट करते हुए या उसका यूज करते हुए हम लोग डिस्ट्रिक्ट्स को बेस्ट बना सकेंगे। Districts are also encouraged to develop and replicate best practices. इसमें क्या होगा, सोशो इकोनॉमिक जितनी भी थीम्स होती है उनकी प्रोग्रेस को प्रमोट करना है और बेस्ट प्रैक्टिसेस हमको लेके आनी है। परफॉर्मेंस की इंडिकेटर क्या है जिसके बिहाफ पे हम लोग डेल्टा रैंकिंग देते हैं। टोटल 49 की परफॉर्मेंस इंडिकेटर होते हैं, पर उनमें पांच मेनली है, पांच थीम के अंदर वो 49 की परफॉर्मर जो है वो डिवाइड किए गए हैं। ये पांच थीम कौन कौन सी है? हेल्थ और न्यूट्रिशन, इसको 30% वेटेज दिया है। फिर इसके अंदर फर्दर बहुत सारे आप देखोगे कि की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स हैं। देन एजुकेशन को 30% वेटेज दिया हुआ है, एग्रीकल्चर और वाटर रिसोर्सेज को 20% वेटेज दिया हुआ है, financial inclusion and skill development को 10% और बेसिक इंफ्रा को 10%। इस तरीके से टोटल 100% को इस तरीके से बांटा हुआ है कि किसी भी डिस्ट्रिक्ट का हेल्थ न्यूट्रिशन कैसा है, एजुकेशन कैसा है, एग्रीकल्चर और वाटर रिसोर्सेज कैसे हैं, फाइनेंशियल इंक्लूजन और स्किल डेवलपमेंट कैसा है और बेसिक इंफ्रा कैसा है वहाँ का। ठीक है, तो इन पांच इंडिकेटर्स पे और 49 परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स, ये पांच थीम के अंदर 49 परफॉर्मेंस इंडिकेटर है, इनके हिसाब से रैंकिंग मिलती है हर स्टेट को। इसका सिग्निफिकेंस क्या है? एक तो इससे सबका साथ सबका विकास की कंडीशन जो है वो पूरी होगी। दूसरा जो है हमको सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करना है। तीसरा क्या करना है हमको, हमें हर स्टेट और डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर डेवलपमेंट करनी है और लोकल गवर्नमेंट को भी बेस्ट पोजीशन पे लेके आना है। ठीक है, हमको फाइनेंशियल इंक्लूजन करना है। एक स्पेसिफिक फाइनेंशियल इंक्लूजन की जगह हमको क्या करना है, गवर्नेंस को इंप्रूव करना है। मतलब कि आप ये मत कहें कि फलां को इतना पैसा दे, उस डिस्ट्रिक्ट को इतना पैसा दे। पैसा की चलो ठीक है, पैसा लगेगा, लेकिन हमें उस पैसे से करना क्या है, गवर्नेंस को इंप्रूव करना है। ठीक है, बाय वर्किंग कोलैबोरेटली कोलैबोरेटिवली हम सारा काम करेंगे, यानी स्टेट लेवल का एडमिनिस्ट्रेशन, डिस्ट्रिक्ट लेवल का एडमिनिस्ट्रेशन, लोकल लेवल का एडमिनिस्ट्रेशन, ये सब जो है मिलके काम करेंगे। स्मार्ट क्लासरूम इनिशिएटिव चलाया जाएगा, यानी जो स्टूडेंट्स हैं उनको एजुकेशन फील्ड के अंदर स्मार्ट बोर्ड, स्मार्ट क्लासेस मिलेंगी। डिजिटल बोर्ड्स पे जैसे आप लोग पढ़ रहे हो ऐसे डिजिटल बोर्ड्स पे स्टूडेंट जो है वो एआई के माध्यम से बहुत सारी चीज़ें सीख सकेंगे। ठीक है, जैसे बिहार, अरुणाचल प्रदेश, उड़ीसा, झारखंड के अंदर ये चीज़ें लागू हो भी चुकी है। तो इसको हम प्राइवेट सेक्टर के साथ कोलैबोरेट कर रहे हैं, फिलैंथ्रोपिक ऑर्गेनाइजेशंस के साथ, टेक्निकल पार्टनर के साथ, सब लोगों का कोलैबोरेशन होके ये स्कीम जो है वो चलाई जा रही है। ठीक है, बेस्ट फॉर परफॉर्मिंग डिस्ट्रिक्ट्स जो है इस तरीके से हमको छांट लेना है। फिर ये भी देखना जरूरी है कि कितना कौन ग्रो कर रहा है, क्या कुछ हमने अचीव कर लिया और कहाँ पे कमी है। तो इसके लिए एक डैशबोर्ड बनाया गया है, उस डैशबोर्ड का नाम है चैंपियंस ऑफ चेंज डैशबोर्ड। क्या नाम है? Champions of change dashboard. Champion of change dashboard के अंदर क्या होगा, ये एक पोर्टल है जिसको नीति आयोग ने ही लॉन्च किया है। ठीक है, नीति आयोग ने ही लॉन्च किया है। और इससे क्या होगा, इससे हम डिस्ट्रिक्ट्स की प्रोग्रेस को मॉनिटर कर सकेंगे कि कौन सा डिस्ट्रिक्ट कितनी प्रोग्रेस कर चुका है। ये पार्ट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, ठीक है, पब्लिक सर्विस डिलीवरी का।
आउटकम्स को मॉनिटर करता है कि कहाँ पे हम क्या चीज़ अचीव कर सके हैं। Data is use to discuss challenges and best practices. Data को चैलेंजेस मतलब कि जब अब जो डाटा आपने कलेक्ट कर लिया है उसको चैलेंजेस को देखने के लिए, मतलब कि हम क्या करेंगे उसके अंदर डिस्कस करेंगे चैलेंजेस को कि अब क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ रही है, हम ये काम क्यों नहीं कर पा रहे हैं, तो उन चैलेंजेस को डिस्ट्रिक्ट करेंगे और बेस्ट प्रैक्टिसेस तक हम उस चीज़ को लेके जाएंगे। तो ये चैंपियन ऑफ चेंज डैशबोर्ड क्या है, जिसपे आपका पूरा डाटा कलेक्ट होता रहेगा कि यहाँ पे ये हो चुका है, यहाँ पे ये हो चुका है। इस तरीके से हम उन पांच इंडिकेटर्स पे पांच थीम्स के हिसाब से सारे डाटा को कलेक्ट कर लेंगे और जहां पे जो भी प्रॉब्लम आ रही है उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हुए हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, this is champions of change dashboard. अभी की फैक्ट्स की बात कर लेते हैं। इसको लॉन्च कब किया है? जनवरी 2018 में। किसके अंडर ये है, कौन इसको संभाल रहा है? नीति आयोग संभाल रहा है। टोटल नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स 112, अब इसको बढ़ा के और ज्यादा किया जा रहा है। Total number of key for performance indicator वैसे तो 49 है, बट थीम कितनी है मेनली 5। ठीक है, best district in the year 2022 था हरिद्वार। आपको ये बताना है 2023 का बेस्ट डिस्ट्रिक्ट कौन सा आया है, कमेंट सेक्शन में आपको ये बताना है। रैंकिंग मेथड कौन सा है? डेल्टा रैंकिंग मेथड, और ये एवरी मंथ निकाली जाती है। ठीक है, एवरी मंथ आपको पता लगाना है कि 2023 में बेस्ट डिस्ट्रिक्ट का अवार्ड किसको मिला है एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट में। यही आपका आज का क्वेश्चन है। और मैं बताना चाहूंगी कोई भी स्टूडेंट अगर इकोनॉमी और पॉलिटी को बिल्कुल जीरो से करना चाहता है मेरे साथ, तो दोनों ही बैच parcham ऐप पर अवेलेबल हैं, आप लोग इसमें एनरोल कर सकते हैं और अपनी, अपनी एजुकेशन को एंजॉय कर सकते हैं। ठीक है, thank you so much, take care, bye bye. मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में एक नेक्स्ट स्कीम के साथ। So thank you so much.